सो हेलो एवरीवन, मैं हूं विक्रम और इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं VST industry share के बारे में। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे तो कितना बढ़िया रिवर्सल हमें देखने को मिला है। अब आपने पिछले वीडियोस मेरी यहाँ पे फॉलो करी होंगी तो यहाँ पे आपको पता होगा कि यहाँ पे मैंने रिवर्सल आपको बताया था कि ये जो पूरा जोन है ये पूरा डिमांड जोन का काम कर सकता है और एग्जैक्टली आप देखोगे कितना प्यारा रिवर्सल हमें यहाँ से देखने को मिला है। तो अब इस वीडियो में बात कर लेते हैं कि आगे के लिए यहाँ पे क्या लेवल्स होने वाले हैं और किस तरीके का मूवमेंट हमें देखने को मिल सकता है। तो आज के दिन अगर देखोगे तो यहाँ पे हमें ढाई परसेंट का इसमें अपमूव देखने को मिला है और क्लोजिंग जो रही है आज वो रही है थ्री एट्टी रुपीज़ की। अब यहाँ पे आपको मैंने जो पहला टारगेट बताया था यहाँ पे रिवर्सल के बाद वो यहाँ पे बताया था थ्री सेवेंटी टू रुपीज़। ये टारगेट हमारा यहाँ पे अचीव होता हुआ देखने को मिला है और यहाँ पे मैंने आपको बताया था कि अगर इस प्राइस के ऊपर क्लोज कर देता है तो फिर हमें और भी ज़बरदस्त अप मूव देखने को मिल सकता है। तो अब यहाँ पे मेरे को लगता है कि थोड़े टाइम यहाँ पे अब इसी एरिया के अराउंड कंसोलिडेशन होना चाहिए, यहाँ पे इसी एरिया के अराउंड, और फिर यहाँ पे जब इस कंसोलिडेशन का ब्रेकआउट होगा ऊपर तब यहाँ पे फिर हमें इसमें फर्दर यहाँ पे फोर हंड्रेड थ्री रुपीज़ का टारगेट देखने को मिलेगा। तो ये फ़िलहाल के लिए अब हमारे लिए दूसरा टारगेट होने वाला है, बट उसके लिए मैंने कंडीशन बताई है कि ये कंसोलिडेशन यहाँ पे होना चाहिए और उसके बाद यहाँ पे फिर ब्रेकआउट होना चाहिए। ऐसा नहीं होगा कि ये सीधा कल के दिन में परसों के दिन में सीधा यहाँ पे फोर हंड्रेड रुपीज़ तक पहुँच जाएगा, थोड़ा उसमें टाइम लगेगा, बट ये आपको होता हुआ देखने को मिलेगा ज़रूर। अब अगर पहले भी आप देखोगे तो इसी प्राइस रेंज के अराउंड यहाँ पे कंसोलिडेशन हुआ था और फिर यहाँ पे एक ब्रेकआउट हुआ था। उससे पहले भी आप देखोगे ये जब ब्रेक नहीं हुआ था तो ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस का काम करता था। तो अगेन प्राइस उसी एरिया के अराउंड आ चुका है, तो थोड़ा सा कंसोलिडेशन यहाँ पे होना चाहिए। ये जो रैली आई है इसकी थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग होनी चाहिए, यहाँ पे न्यू प्लेयर सेंटर होने चाहिए, पुराने एग्जिट होने चाहिए, तब यहाँ पे फिर हम इसमें अप मूव के लिए जा सकते हैं। तो ये अभी फ़िलहाल के लिए लेवल निकल के आ रहे हैं इसके अंदर। डाउन साइड के लिए अगर थ्री सेवेंटी टू रुपीज़ नीचे की साइड ब्रेक हो जाता है तो फिर हमें थोड़े से डाउन साइड की मूवमेंट भी देखने को मिल सकती है थ्री फिफ्टी फाइव रुपीज़ तक। तो ये अभी फ़िलहाल के लिए ध्यान में रख के चलना कि थ्री सेवेंटी टू रुपीज़ अब एक सपोर्ट बन चुका है। अगर ये सपोर्ट ब्रेक होता है तो थ्री फिफ्टी फाइव रुपीज़ और ये भी ब्रेक होता है तो फिर हमें और डाउन साइड का मूव देखने को मिलेगा। तो ये मैंने आपको सिनेरियो बता दिया दोनों साइड का, जैसा भी मूवमेंट आपको देखने को मिलेगा आप समझ सकते हो कि टारगेट्स वगैरह क्या होने वाले हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।